लेकिन कुछ ऐसी मूवीज भी होती हैं जिने हम जितनी बार देखें कम है लेकिन आज हम आपको इन मूवीज में हुई कुछ मिस्टेक्स के बारे में बताएंगे तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो नमबर वन लडॉफ दा रिंगs दोस्तों आप खुद ही सोचें कि अगर आपको कोई बहुती पुराने जमाने की फिल्म देख रहे हों और उसमें आपको अगर एक स्पोर्ट्स कार दिखाई दे तो आप कैसा महसूस करोगे लेकिन दोस्तों आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि लोड ओफ दा रिंग मोवी में जहां फ्रोडो और सैम खेतों के बीच चल रहे होते हैं वहीं अगर आप इस सीन के साइड में देखें तो आपको यहाँ एक कार भी चलती दिखाई देगी जिसका वहाँ कोई काम नहीं है लेकिन जब लोगों ने इस सीन को थेटर में चलते देखा तो लोगों काफी हंसी आई और फिर इन लोगों ने इस फिल्म की डिवीडी में से इस सीन को हटा दिया नमबर टू एरिपोर्टर एंड दा ओडर ओफ फिनिक्स दोस्तो ये बात तो हम सभी जानते हैं कि हैरिपोर्टर मूवी पूरी पूरी मैजिक बेस्ट मूवी है जो के हम सब की फेवरेट है और ऐसे बहुत ही कम लोग होंगे जिनों ने ये मूवी ना देखी हो और आज हम आपको इस मूवी में होई एक ऐसी गलती दिखाएंगे जिसे शाद आपने भी ना देखी हो दोस्तो आपको ये तो पता होगा कि हैरिपोर्टर को बहुती ड्राउने खुआब आते थे ऐसा ही एक खुआब यहाँ हैरिपोर्टर को इस सीन में आया इस सीन में पहले जब हैरिपोर्टर खुआब देख रहा था तब इसने राउंड कोलर वाली हाफ लाइट ब्लू टी शिर्ट पहनी है लेकिन जब वो खुआब देकर उठता है तो तब इसने बटन वाली फुल डार्क ब्लू टी शिर्ट पहनी होती है लेकिन इसके गिरने के बाद इसके पीछे एक गैस स्लेंडर दिखाए देता है दोस्तो ये बात हम जानते हैं के स्टार वार्स के फैंस के लिए छोटी मोटी मिस्टेक माइने नहीं रखती क्योंकि ये अपनी इस फेवरिट फिल्म से बहुत प्यार करते हैं लेकिन दोस्तो इस film की सबसे बड़ी गलती इस film के सबसे फेमस क्रैक्टर के साथ हुई इस film का फेमस क्रैक्टर यानि के BB-8 रोबोट जिसे लोगों ने काफी पसंद किया और आपको याद हो कि इस रोबोट के सर पर एक एंटीना होता है और इस scene में जब ये actress इस robot के सर से एंटीना को सही कर रही होती है तब ही वो इसको इसके सर से निकाल देती है लेकिन जब दूसरा scene आता है तो एंटीना चेंज हो जाता है दोस्तो फ्रोजन मुवी डिजनी की बहतरीन फिल्मों में से एक है जो सबी को पसंद है लेकिन इस बहतरीन फिल्म में भी कुछ ऐसी mistake है जो देखने वालों को सोच में डाल देती हैं कि ये कैसे हुआ जैसे कि आप इस scene को ही देख लीजिए जैसे ही ये दोनों बरफ के पहार से गिरते हैं तब ये दोनों एक रसी से बंदे होते हैं लेकिन गिरने तक ये दोनों रसी से बंदे होते हैं और जैसे ही ये दोने नीचे गिरते हैं तो रसी अपने आप ही गाइब हो जाती है दोस्तो इस फिलम के हर क्रेक्टर की अलग ही पहचान है और यही चीज इस फिलम को अलग बनाती है लेकिन दोस्तो इस फिलम में भी एक ऐसी मिस्टेक है जिसे देखकर आप सोच में पढ़ जाएंगे कि यह क्या देख लिया इस सीन में जैक स्पेरो के लेफ साइड में आप एक कावबॉय हैट पहने वाइट शल्ड में एक आदमी को खड़े हुए देख सकते हैं ऐसे में इस शक्स का यहां क्या काम भला दोस्तो एनिमेशन मूवी तो बच्चों की फेवरेट होती है और यह मूवी बच्चों के सासत बड़ों की बहुत पसंदीदा मूवी है लेकिन इस मूवी में एक ऐसी घलती हुई जिसे नदर अंदाज नहीं किया जा सकता इस फिलम में इस लड़की के बालों को डिजाइन करना इन लोगों को काफी मुश्किल था और इस लड़की के बाल हर दूसरे तिसरे सीन में चेंज हो जाते हैं नमबर एट टीन वॉल्फ दोस्तो 1985 में आई कॉमिडी फिल्म टीन वॉल्फ में भी बहुत मिस्टेक्स हैं दोस्तो इस फिल्म के इस सीन में जब ये शक्स बाल को बसकिट में डालता है तो सबी लोग इसको चेयर अप करने के लिए उठते हैं लेकिन इस सीन में आप पीछे टारे इस शक्स को देखें ये शक्स अपनी पैंट को सही करने में ही बीजी है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ